प्रिय साथियों नमस्कार। साथियों, जैसा कि आप सभी को ज्ञात है, UDISE PLUS+2023-24 data entry का कार्य प्रोसेस पे है साथियों। डाटा एंट्री का कार्य जो है सितंबर महीने से प्रारंभ है साथियों, और सरकारी और निजी स्कूलों का डाटा एंट्री कार्य जरूरी है। ओके साथियों, तो UDISE PLUS+2023-24 में डाटा एंट्री का प्रोसेस करने के लिए जो है इस वर्ष जो है डाटा एंट्री में तीन ऑप्शन जो है अलग से ऐड किया गया है। ओके साथियों, तो सरकारी और निजी स्कूलों का डाटा एंट्री जरूरी है, लेकिन अभी तक हमारे शिक्षक साथियों के द्वारा जो है कुछ स्कूलों का डाटा एंट्री अभी हंड्रेड परसेंट पूर्ण नहीं है। आखिर क्यों, किस कारण से जो है डाटा एंट्री का प्रोसेस कहीं ना कहीं जो है हमारे शिक्षक साथियों के द्वारा जो है कुछ त्रुटि प्रदर्शित किया जाता है। डाटा एंट्री करते समय जो है विशेष ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है साथियों। ओके साथियों, तो चलिए आज हम बात करेंगे किसी छात्र का डाटा एंट्री गलत हो गया है कैसे अपडेट करेंगे। मान लीजिए डाटा एंट्री करते समय किसी छात्र की डाटा एंट्री का प्रोसेस गलत हो गया है तो उसे अपडेट कैसे करना है। ओके साथियों, तो हमारे वीडियो पे बने रहिएगा और वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। ओके साथियों, तो प्रोसेस हम शुरू करते हैं। और वीडियो देखने से पहले अभी तक जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, बेल आइकन प्रेस कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जो भी वीडियो हमारे द्वारा अपलोड किए जाएंगे आप सभी को समय-समय पे नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहेगा। ओके साथियों, तो चलिए प्रोसेस शुरू करते हैं। प्रिय साथियों, सबसे पहले आप जो है अपने मोबाइल की स्क्रीन पर जो है किसी भी ब्राउज़र को ओपन करें साथियों। तो यहाँ पे जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं, यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र है, इस ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। ओके साथियों, क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है सर्च बार पे हम टाइप करेंगे UDISE PLUS। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं UDISE PLUS, इस ऑप्शन पे हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद इस तरह का पेज ओपन होगा साथियों। यहाँ पे U DISE plus dot government dot in इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के पश्चात जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं UDISE PLUS का पेज ओपन है। ओके साथियों, अब यहाँ पे सबसे दाहिने साइड में दिया गया है log in for all modules, इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। ओके साथियों, जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं इस ऑप्शन पर हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद इस पेज पे जो है तीन प्रकार का ऑप्शन जो है ओपन है। ओके साथियों, सबसे पहला ऑप्शन क्या है, प्रोफाइल फैकल्टीज। ओके साथियों, दूसरा ऑप्शन टीचर मॉड्यूल, तीसरा है स्टूडेंट मॉड्यूल। ओके साथियों, तो इसमें साथियों आप किसी भी मॉड्यूल को सबसे पहले जो है प्रारंभ कर सकते हैं। इसमें ऐसा कोई बाध्यता नहीं है कि आप प्रोफाइल फैकल्टीज पहले कंप्लीट करें या टीचर मॉड्यूल पहले कंप्लीट करें या स्टूडेंट मॉड्यूल। ओके साथियों, सबसे पहले स्टूडेंट मॉड्यूल पर अब यहाँ पे सबसे पहले आप सेलेक्ट स्टेट, तो सबसे पहले आप यहाँ पे सेलेक्ट स्टेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे साथियों। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, अब यहाँ पे जो है अपने स्टेट को आप सेलेक्ट करेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे जो है हमने मध्य प्रदेश पे क्लिक किया और क्लिक करने के बाद गो पे क्लिक करेंगे। ओके साथियों, जैसे गो पे क्लिक करेंगे यहाँ पे एक नया पेज ओपन होगा साथियों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अब यहाँ पे जो है दो हज़ार बाईस तेईस और दो हज़ार तेईस चौबीस इस तरह का जो है यहाँ पे जो है ओपन है साथियों। अब यहाँ पे दो हज़ार तेईस चौबीस वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। ओके साथियों, अब क्लिक करने के बाद जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपके स्कूल का इंफॉर्मेशन यहाँ पे ओपन है साथियों। सबसे पहले इसे आप चेक कर लें, चेक करने के बाद क्लोज कर दें। ओके साथियों, अब यहाँ पे जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं, अब यहाँ पे मेरे द्वारा जो है एक विद्यालय का जो है पूरा डिटेल यहाँ पे कंप्लीट कर दिया गया है। ओके साथियों, यहाँ पे जो है एक विद्यालय का कंप्लीट कर दिया गया है, स्कूल डिटेल ग्रेड वाइज 2023-24। ओके साथियों, अब ये स्कूल डैशबोर्ड है, ये छात्र का जो है स्कूल डैशबोर्ड है स्कूल का, यानी इसमें जो है पहली क्लास से लेके आठवीं क्लास तक के सभी छात्रों को हमने यहाँ पे ऐड किया है। ओके साथियों, जैसा कि देख पा रहे हैं total enrolment 101, total boy 53, total girls 48। Okay साथियों, अब यहाँ पे क्लास वन बॉय कितने हैं, गर्ल्स कितने हैं और कुल टोटल कितने हैं। ओके साथियों, क्लास टू में कितने हैं, इस तरह जो है सबसे पहले तो इसे आप चेक कर लेंगे। ओके साथियों, अब यहाँ पे देखिए इनकम्प्लीट स्टूडेंट, अब यहाँ पे जो है इनकम्प्लीट यहाँ पे एक अभी हमें बता रहा है इस पर, तो इनकम्प्लीट क्या है इसका जो है कैसे पता करेंगे कि ये कंप्लीट क्यों नहीं है। ओके साथियों, जैसा कि देख पा रहे हैं बाकी कक्षाओं का जो है यहाँ पे कंप्लीट है, लेकिन ये दूसरी क्लास का एक छात्र का जो है इनकम्प्लीट यहाँ पे शो हो रहा है। ओके साथियों, अब इसे हम क्या करेंगे, इसका जो व्यू मैनेज है इस ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। ओके साथियों, जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं साथियों, अब यहाँ पे जो है दूसरी क्लास का छात्र है, अब यहाँ पे दूसरी क्लास का छात्र का जो है यहाँ पे जो एक छात्र का जो है अभी इनकम्प्लीट बता रहा है। ओके साथियों, तो इस ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे व्यू मैनेज, यहाँ पे जो है क्लिक करेंगे। ओके साथियों, अब जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं grade section wise enrolment detail 2023-24, जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं यहाँ पे सबसे ऊपर दिया गया है grade section wise enrolment detail 2023-24। अब यहाँ पे सेक्शन वाइज दिया गया है, जैसे जीपी, ईपी और एफपी। जीपी का मतलब होता है जनरल प्रोफाइल, ईपी का मतलब होता है एनरोलमेंट प्रोफाइल और एफपी का मतलब होता है फैकल्टीज प्रोफाइल। ओके साथियों, अब यहाँ पे जैसा कि देख पा रहे हैं जिन जिन छात्रों का डाटा कंप्लीट हो चुका है उनके नाम के सम्मुख जो है कंप्लीटेड शो हो रहा है और हरे कलर से यहाँ पे बॉक्स में जो है कंप्लीट दिखा रहा। ओके साथियों, और जिसका कंप्लीट नहीं है यहाँ पे रेड कलर में देखिए नॉट स्टार्टेड. ओके साथियों, और सबसे पहली बात तो सभी छात्रों को आप डिटेल कंप्लीट देख लें, चेक कर लें साथियों। जैसा कि यहाँ पे देख पा रहे हैं धर्मेंद्र कुमार सिंह और यहाँ धर्मेंद्र सिंह, ये दोनों छात्र ये यहाँ पे जो है एक ही छात्र को जो है इनके द्वारा जो है दो बार यहाँ पे एंट्री कर दिया गया है। ओके साथियों, जैसा कि यहाँ पे देख पा रहे हैं धर्मेंद्र कुमार, इसका डेट ऑफ बर्थ देखिए क्या है और इस छात्र का भी डेट ऑफ बर्थ क्या है। तो यहाँ पे जो है इनके द्वारा जो है डबल एंट्री कर दिया गया है। ओके साथियों, तो सबसे पहले इस छात्र में जो त्रुटि है यहाँ पे इसे हम पहले कंप्लीट करेंगे। ओके साथियों, प्लीज़ साथियों, सबसे पहले यहाँ पे आप स्टेप बाय स्टेप कंप्लीट करेंगे साथियों। सबसे पहले जीपी, इसके बाद ईपी, इसके बाद एफपी। ओके साथियों, यहाँ पे तीन प्रकार के जो है ऑप्शन है, GP, EP, FP. Step by step इनको कंप्लीट करना होगा। ओके साथियों, तो चलिए हम जीपी पे क्लिक करते हैं। जैसे जीपी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे छात्र का जो जनरल इंफॉर्मेशन है यहाँ पे ओपन है। ओके साथियों, जैसा कि यहाँ देख पा रहे हैं छात्र का नाम, मेल, डेट ऑफ बर्थ, सारे डिटेल जो है यहाँ पे भरे गए हैं। इसको एक बार चेक करना है। ओके साथियों, सिर्फ आपको चेक करने के बाद इसे अपडेट कर देना है। ओके साथियों, सारे डिटेल यहाँ कंप्लीट है, एक बार आपको चेक करना है और चेक करने के बाद सिर्फ अपडेट कर देना है। ओके साथियों, जैसा अपडेट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे मैसेज आ गया है general data update successfully. Okay साथियों, अब इसे क्लोज कर दें। क्लोज करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन है नेक्स्ट, इस ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे करने के बाद अब यहाँ पे उसका जो सेकंड स्टेप है एनरोलमेंट डिटेल स्टूडेंट, यानी उसका जो छात्र का जो है ये दूसरा सेक्शन ओपन हो चुका है। ओके साथियों, अब इसके बाद दूसरे सेक्शन में क्या दिया गया है, एडमिशन डेट और स्कॉलर नंबर। ओके साथियों, क्लास, मीडियम, सारे डिटेल एक बार फिर से आप चेक कर लें और चेक करने के बाद फिर से आप यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दें। ओके साथियों, अब यहाँ पे फिर से मैसेज आ गया है enrolment data saved successfully. Okay साथियों, अब नेक्स्ट पे क्लिक करें। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे तीसरा फैकल्टीज एंड अदर डिटेल, अब ये तीसरा ऑप्शन ओपन हो चुका है, यानी जो तीसरा चेक बॉक्स है वह ओपन हो चुका है। ओके साथियों, अब यहाँ पे छात्र का जो है यहाँ दिया गया है फैकल्टीज, शासन के द्वारा जो छात्रों को सुविधाएं प्रदान की जाती है, जैसे टेक्स्ट बुक, यूनिफॉर्म, साइकिल, जो जो भी शासन के द्वारा सुविधाएं प्रदान की जाती है वहाँ आप यहाँ पे पहले चेक कर लें। जैसा कि देख पा रहे हैं ये पूरे भरे गए हैं, सिर्फ आपको चेक करना है सही क्या है गलत क्या है। ओके साथियों, इसके बाद यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे फिर, फिर से यहाँ पे सेव करेंगे, लेकिन इसके पहले यहाँ देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन जो है इस बार जो है 2023-24 के डाटा एंट्री में जोड़ दिया गया है स्टूडेंट हाई। अब यहाँ पे स्टूडेंट का यहाँ जो है ऊंचाई देखें कितना है और स्टूडेंट का वेट, उसका वजन कितना है। ओके साथियों, इसके बाद जो है सेव कर लें, सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दें। फिर से यहाँ मैसेज आ गया है फैकल्टी डाटा सेव सक्सेसफुली। अब इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। अब नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे चौथा ऑप्शन है स्टूडेंट प्रोफाइल। अब यहाँ यहाँ आपको एक बार फिर से चेक करना है। ओके साथियों, जो डिटेल आपने भरा है क्या आपके द्वारा भरे गए डिटेल क्या सही है, एक बार इसको फिर से आप जांच कर लें। ओके साथियों, और जांच करने के उपरांत जो है लास्ट अपडेट कंप्लीटेड डाटा, यानी section one GP EP FP तीनों सेक्शन को आपने कंप्लीट कर दिया है। अब यहाँ पे कंप्लीटेड ऑल डाटा इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे एक मैसेज आएगा, are you sure you want to complete data, क्या आपने श्योर जो कंप्लीट किया है आपके द्वारा डाटा क्या सही है। ओके पे क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद इस तरह का मैसेज आया है डाटा कंप्लीटेड। ओके साथियों, तो इस तरह का जो है डाटा कंप्लीट का यहाँ प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अब नेक्स्ट स्टूडेंट, अब यहाँ पे जो है आप क्लिक करेंगे तो अगला पेज दूसरे छात्र के लिए ओपन होगा। ओके साथियों, अब फिर से हम चलते हैं स्कूल डैशबोर्ड पे, फिर से हम क्लिक करके देख लेते हैं, लेकिन यहाँ पे जो है अभी इनकम्प्लीटेड शो होगा, क्योंकि जो है ये अभी अभी किया गया है, इसलिए जो है कुछ टाइम के बाद यहाँ पे कंप्लीटेड शो होगा। ओके साथियों, तो ये रहा जो आज का बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। फिर मिलेंगे इसी तरह नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद साथियों। Thank you, thank you so much.